प्रदेश में अब गर्वती महिलाओं को वैक्सीन लगाने की शुरुआत हो चुकी है जहां राजधानी भोपाल में स्वास्त मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने जैप्रकाश अस्पताल पहुचकर वैक्सिनेशन व्यवस्थाओं का निरेक्षन किया है देखिये राजधानी भोपाल के साथ ही पूरे प्रदेश में गर्वती महिलाओं को वैक्सीन लगाने की शुरुआत हो चुकी है जहां वैक्सिनेशन की व्यवस्था का जायजा लेने खुद स्वास्त मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी पहुचे इस दोरान स्वास्त मंत्री साश के अजय प्रकाश अस्पताल पहुचे जहांनों ने वैक्सिनेशन के साथ ही अस्पताल परिसर में बन रहे ऑक्सीजन प्लांट का भी नरिक्षन किया है आज से पूरे प्रदेश में गर्वती माताओं के लिए भी कोविड वैक्सिनेशन शुरू हुआ है अभी तक जो प्रेगनेंसी थी वो कोविड वैक्सिनेशन के लिए कांट्रा इंडिकेशन माना जाता था पर राश्ट्री और स्टेट की गाइडलाइन आ गई हैं जिसमे अब प्रेगनेंट वोमेन और लेक्टेटिंग वोमेन को भी कोविड का ठीका लगाया जाना है आज इसका पहला दिन है सरकार की गाइडलाइन के अनुसार मेडिकल कॉलेजेज जिला अस्पताल सिविल अस्पताल और सी एससी के लेवल पर जहां पर एंटी नेटल चेक उन चेक अप के साथ में जैसा आपको मालूम है कि टिटनेस का वैक्सिनेशन भी होता है उसी के साथ में कोविड वैक्सिनेशन भी शुरू हुआ है इस कोविड वैक्सिनेशन को गर्वती माताओं को किसी भी ट्राइमिस्टर में लगाया जा सकता है पूरे 9 महिने में जब तो दूसरा डोस भी दे देंगे स्टेट गौवर्मेंट की गाइडलाइन के अनुसार अभी कोविड वैक्सिनेशन जो गर्वती महताओं के लिए चल रहा है उसमें केवल को वैक्सीन लगाई जा रही है अगर उसके बाद कोई और गाइडलाइन आती है तो कोविड शील्ड करवाने की आवश्यक्ता नहीं है जो गर्वती महता है हमारी एंटिनेटल चेकप के लिए आएंगी उनका एंटिनेटल चेकप किया जाएगा और उनको अगर कोई और का वैक्सीन आज लगा दिया जाए वैक्सिनेशन को लेकर cmho डॉक्टर प्रभाकर तिवारी ने बताया कि गर्वती महिलाओं को निया मनुसर को वैक्सीन का टीका लगाया जा रहा है राजधानी भोपाल के लगभग 11 इस्थानों पर यह टीका लगाया जा रहा है इस दोरान बड़ी संख्या में गर्वती महिलाओं ने अस्पताल पहुँचकर वैक्सीन लगाया है अग्वाई ब्यूरो रपोर्ट अंपन्यूस भोपाल